problem 30 in consecutive frequencies imitate from an organ pipe are 50 75 100 and 125 then the frequency of 10th overtone 10th overtone का बताना है यह यह जिरका है आपको 50 75 100 और 125 यह आपको दिया हुआ है इन में सबसे बड़ा जो common होगा वो आपके पास 25 होगा यानि की जो fundamental frequency होगी वो 25 और जोगी अब आपको यहाँ यह नहीं दिया गाए कि organ pipe कौन सा है open है या close है जब हम open की बात करते हैं तो open organ pipe के अंदर open organ pipe और एक आप बात करते हैं close organ pipe ठीक है close organ pipe की condition में आपके पास यह होता है ठीक है तो close organ pipe यहाँ पर बनाएगा यानि की यह दूसरी condition में आपके पास कैसे बनाएगा यह ऐसे बनाएगा ठीक है यह lambda by 4 होगा और यह आपके पास 3 lambda by 4 होगा ठीक है वैसे आपने QE के अंदर किया होगा तो close organ pipe में जैसे 1 बना उसके बाद 3 बनेगा ठीक है तो यह 1 ratio 3 ratio 5 में होता है जबकि open में सभी बनते हैं 1 2 3 सभी बनेगे ठीक है तो यहाँ पर अगर हम देखें 25 की form में देखें 25 fundamental है तो 25 भी बन रहा है 50 भी बन रहा है 75 बन रहा है ठीक है इसमें करें तो 25 25 की direct बाद 75 तो हमारे पास जो given है उनमें 50 भी है इसमें 50 नहीं बन रहा यानि यह close नहीं होगा कौन सा होगा open होगा और open में 123 यानि 25 50 बन रहे हैं अब आप से जो पूछा गया है वह 10th overtone के लिए पूछा गया है overtone हमेशा एक ज्यादा मनती है जब 10th overtone की बात करेंगे ठीक है तो 10th overtone जो बनेगा वह 11 बनेगा यानि की 11 इन्टू F है ना जो fundamental है यानि 11 इन्टू 25 कितना हो जाएगा 275 हर्च तो option number C हमारे पास आएगा क्लियर है question में हमें नहीं दिया था कि औरगन का एक कैसा है close या open है तो पहले हमने इसको पता किया है तो हमने यहाँ पर देख लिया open औरगन पाई पे उसी के according हमने यहाँ पर 10th overtone के लिए निकाला और टान इससे एक ज़्यादा मिलती है नाइन थे तो टैन टैन थे तो 11 तो 11 एफ आएगा ठीक है थैंक्यू आशा करता हूं साही चीज़े आपको समझ में आई होंगी